अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ लाई हूँ सबकी पसंदीदा आलू के पकोड़े, बहुत ही crispy सी और बहुत ही लाइट से टेक्सचर के साथ और बहुत ही कम टाइम में बनके रेडी हो जाती है और अक्सर सभी को, हर किसी को पसंद होते हैं ये पकोड़े। तो यहाँ पर हम कुछ मेथड और टिप्स से फॉलो करेंगे तो आपके पकोड़े बहुत ज़्यादा टाइम तक इसी तरह से crispy और कड़क रहेंगे, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं पड़ेंगे। तो चलिए हम शुरू करेंगे किस तरह से इसे बनाएंगे और कौन से टिप्स और मेथड से इसे फॉलो करके बनाएंगे। तो चलिए शुरू करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो जो बड़े साइज़ के आलू होते वो मैंने ले ली और उसे अच्छे तरह से मैंने कट कर ली हूँ गोल गोल शेप में। तो हमें ना ज़्यादा एकदम पतले कट करना है ना ज़्यादा मोटे कट करना है, वरना जो हमारी जो आलू की भजिया है वो अच्छी तरह से crispy नहीं बनेगी। तो देखिए इस तरह से करना है हमें। और उसे मैंने पानी में डिप करके रखी हूँ, क्योंकि जैसे ही हम आलू का छिलका उतारते हैं उसी उसी टाइम पे वो काला पड़ना चालू हो जाता है। तो इसीलिए जब हम आलू को कट करते हैं तो उसी टाइम बाउल में पानी भर के और उसी के अंदर हम डालेंगे तो आलू का कलर कभी काला नहीं होगा। सबसे पहला टिप ये है। और यहाँ पर देखिए भजिया बनाने के लिए उसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो इसीलिए मैंने बाउल के अंदर स्ट्रेनर रख दी हूँ ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो स्ट्रेनर के अंदर आ जाए। तो यहाँ पर मैंने स्ट्रेनर रख दी हूँ ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है वो भी निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम उसका बैटर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक कप भर के बेसन ली हूँ और यहाँ पर मैंने यहाँ पर आपको चावल का आटा डालना है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप कॉर्नफ्लावर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से तीन से चार टीस्पून कॉर्नफ्लावर का यूज़ करी हूँ। हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी ऐड करी हूँ। One tea one half sorry half teaspoon मैंने रेड चिली पाउडर ऐड करी हूँ। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच मैदे के भी ऐड करी हूँ। और यहाँ पर मैंने one four teaspoon one four teaspoon जो अजवाइन होती है वो मैंने हाथों से क्रश करके डाली हूँ। और साथ में मैंने एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ कोतमीर ऐड करी हूँ। तो अजवाइन डालने से ये फ़ायदा होगा कि जो भी हम तली हुई चीज़ें खाते हैं तो वो हमारे पेट में नुकसान नहीं देती और अजवाइन से हाजमा हमारा अच्छा होता है। और यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें मेथड फॉलो करना है। तो यहाँ पर देखिए आपको अगर ये मेथड नहीं फॉलो करना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी तरह से बनाना है। तो यहाँ पर मैंने पेपर टावल ले ली हूँ। पेपर टावल के ऊपर मैंने सारे आलूओं को डाल दी थी ताकि उसका जो भी मॉइस्चर है उसके अंदर जो भी पानी है वो, ताकि जो पेपर टॉवल है वो पूरा एब्जॉर्ब कर ले। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से, अगर आपको नहीं करना है तो ये आपके ऊपर है। बस ये होना चाहिए कि पानी को, आलू में से पानी बिल्कुल भी ना होना चाहिए, वरना आपका बैटर भी पतला हो सकता है। तो जब बैटर पतला होगा तो आपके आलू के ऊपर जो लेयर आती है बेसन की वो नहीं आएगी। तो यहाँ पर इसी तरह सारे आलू के पीसेस को हमें कर लेना है। और साइड में मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख दी हूँ, जो हमें आलूओं को डीप फ्राई करना है। तो यहाँ पर देखिए बैटर इस तरीके का होना चाहिए, इसका कंसिस्टेंसी ऐसी होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ऑयल गर्म हो चुका था। तो यहाँ देखिए कैसे crispy सी और फूली फूली हमारी भजिया बन के रेडी हुई है। तो यहाँ पर जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाता है हमें फ़ौरन ही डालना है। और फ़ौरन डालने के बाद हमें इसे चलाना नहीं है चम्मच से, क्योंकि थोड़ा देर उसे एक से दो मिनट लगेगा, टाइम लगेगा उसे थोड़ा सा फ्राई होने के लिए। तो जब आपको ऐसा लगे कि गोल्डन कलर होने लगा है, एक से दो मिनट हो गया है, तो बस हमें इसे टर्न कर देना है। देखिए अभी थोड़ा सा एक साइड से हो चुका है तो मैं इसलिए दूसरी जगह टर्न कर रही हूँ। तो यहाँ पर इसी तरह से हमें सारी आलू की पकौड़ियों को फ्राई कर लेना है। तो यह आपकी आलू की जो पकौड़ियाँ हैं वो पूरी की तरह फूलेगी भी और कुछ टाइम तक वो काफ़ी टाइम तक सॉरी काफ़ी टाइम तक crispy सी भी रहेगी और बिल्कुल भी नरम नहीं पड़ेगी। नहीं तो ज़्यादातर आलू अगर हम रोज़े से आधा घंटा पहले भी हम अगर फ्राई कर लेते हैं तो वो ज़्यादा टाइम तक कड़क नहीं होती है, तो वो इतनी मज़ा नहीं आती है खाने में। तो यहाँ पर गर्मा गर्म आलू की पकौड़ियाँ सारी रेडी है। तो आप लोग भी गर्मा गर्म सर्व करिए, टमाटो सॉस के साथ खाइए और चटनी के साथ खाइए। बच्चों को ज़्यादातर टमाटो सॉस पसंद है तो इसीलिए मैंने वही रखी हूँ। तो आप हरी चटनी के साथ सर्व करिए, उसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग में। जब तक ले अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video and don't forget to.